Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 14 जून 2021 और देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करेंगे editorial और Idea पेज से। फर्स्ट आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे कि जीएसटी काउंसिल ने फाइनली एक तरीके से रिलैक्सेशन देने की फाइन, एक डील फाइनल कर ली है, जिसमें Covid रिलेटेड जितने भी एसेंशियल्स हैं, चाहे वो वैक्सीन की बात करो, ड्रग्स की बात करो या फिर कोई भी इक्विपमेंट, तो उनको सस्ता करने से रिलेटेड ये आर्टिकल है, देखेंगे। ये हम देखेंगे नहीं बिल्कुल भी। Vista in perspective, central vista से रिलेटेड ये प्रोजेक्ट से रिलेटेड ये आर्टिकल है, देख लेना आप खुद से। दूसरा हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे ये वाला, एन Equal Classroom, कि अभी बीकॉम में भी एक जेंडर पैरिटी देखने को मिली है, जहां पर 100 लड़कों के कंपैरिजन में 100 लड़कियों का एडमिशन होना शुरू हो गया है बैचलर ऑफ कॉमर्स में। तो जानेंगे क्या है पर्सपेक्टिव इसमें, ये आर्टिकल हम देखेंगे नहीं। इसके अलावा हम जानेंगे आगे Idea पेज पर एक article share collaborate inoculate vaccine strategy से रिलेटेड है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे। तो वैसे तो हमने देखो बहुत कुछ डिटेल में डिस्कस किया है, तो इस आर्टिकल को सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक रिवीजन मात्र आप मान के चलो। इधर तमिलनाडु का क्या एक ट्रेजेक्ट्री रही है, किस तरीके से Education सिस्टम में जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको या बैकवर्ड कम्युनिटी को आगे लाने में पूरा एफर्ट लगाए गए हैं, सक्सेस मिल रही है। अब बढ़िया जो दूसरे स्टेट्स हैं जैसे महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, उन स्टेट्स की लाइन में खड़ा है तमिलनाडु, वो सारी चीज़ें बताई हुई है। तो तमिलनाडु पॉइंट, पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे Discussion है, तो एक बार आप इसको खुद से पढ़ोगे, हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। इसके अलावा हम जो आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं वो है ये don't let Covid eclipse the tiger, कि किस तरीके से अभी सफारी जो की जाती है tiger रिजर्व्स में या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में लोग जब घूमने जाते हैं, तो उसको लेकर के अभी सात जून को जो सर्कुलर आया है उसको लेकर के ये आर्टिकल है, जानेंगे क्या डिटेल्स है, सारी इंपॉर्टेंट है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है don't let Covid eclipse the tigers. ये आर्टिकल लिखा है रोहिणी नीलेकनी जी के द्वारा, और रोहिणी राइटर जो है वो चेयरपर्सन है Arghyam, a foundation working on sustainable water. तो इसमें बेसिकली बात ये कही जा रही है कि जब से प्रोजेक्ट tiger शुरू हुआ है, देखो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रोजेक्ट tiger को डिटेल में पढ़ ही लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब से प्रोजेक्ट tiger हमारे यहाँ पर स्टार्ट हुआ है तब से लेकर हमारे यहाँ पर अभी तक 51 tiger रिजर्व्स बनाए जा चुके हैं, जिसमें 3000 से ज़्यादा टाइगर्स को प्रोटेक्ट किया जा चुका है। तो कहने का मतलब ये एक रोल मॉडल का काम कर सकता है हमारे दूसरे जो और एक तरीके से जिस जो वाइल्ड लाइफ स्पीसीज हैं डिक्लाइन कर रही है जिनकी पॉपुलेशन, या वो एक्सटिंक्शन की तरफ लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो प्रोजेक्ट tiger के तौर पे ही प्रोजेक्ट एलिफेंट भी चल रहा है, प्रोजेक्ट राइनोज भी चल रहा है, तो ऐसे ही प्रोजेक्ट डॉल्फिन भी है। इन प्रोजेक्ट्स के बारे में आपको पढ़ना है डिटेल में, ठीक है, कि इन प्रोजेक्ट्स में क्या टारगेट किया गया है, कब शुरू हुए थे, अभी तक कितना सक्सेस मिली है, वो चीज़ें। तो पॉइंट यहाँ पर राइटर ये बताना चाह रही है कि 3000 टाइगर्स तक हमने अभी तक प्रोटेक्ट कर लिए हैं, और इन सभी के अंदर सबसे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is safari park. मतलब लोग वहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को देखने के लिए मतलब वाइल्ड लाइफ को देखने के लिए निकलते हैं, जो नेचर लवर्स हैं या जो फॉरेस्ट को अपने आप में एक इंटीग्रेटेड मैनर में देखते हैं अपनी खुद की लाइफ पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उन लोगों को आप कैसे रोक सकते हो? क्योंकि फॉरेस्ट डिपेंडेंट, फॉरेस्ट भी कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग पे डिपेंडेंट है, ह्यूमन आप, आप लोग हो उन पे डिपेंडेंट है। तो दूसरी तरफ आपकी लाइफ भी फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है कि बहुत सारे लोग जो हैं इन सफारी की जो सवारियां करने जाते हैं लोग, तो उनसे उनकी लाइवलीहुड उनकी चलती रहती है। तो ऐसे में हुआ क्या कि जून सात को national tiger conservation authority N T C A, जो कि ministry of environment and and forest and environment and climate change के अंडर में ही चलती है ये बॉडी, जिसको हेड चेयर किया जाता है एनवायरनमेंट मिनिस्टर के द्वारा, ठीक है। तो एन टी सी ए ने अपनी तरफ से एक सर्कुलर अभी दिया गया है और सभी चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन्स को कि भाई आप जो है जित मतलब ये जो जहाँ जहाँ पर प्रोजेक्ट tiger चल रहा है ना वहाँ पर कि आप लोग जो है अब इन एरियाज़ में कोई भी सफारी कंडक्ट नहीं कराओगे, मतलब लोगों को वाइल्ड लाइफ में विजिट कराने नहीं जाओ, नहीं अलाउ करोगे। तो ऐसे में सवाल ये है कि क्यों ऐसा किया गया, क्योंकि चेन्नई के जू में एक लायनेस मतलब एक शेरनी की मौत हो गई और उसके पीछे वजह है क्या, Covid नाइन्टीन। तो ऐसे में वाइल्ड लाइफ को कोई थ्रेट है क्योंकि ह्यूमन बीइंग इन्फेक्टेड है अभी भी, और ऐसे में वाइल्ड लाइफ या फिर कैप्टिव एनिमल्स को अगर इन्फेक्शन होता है तो बोलो उनके लिए बहुत ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ हो सकती है और एक के वजह से, एक एनिमल के चलते पूरी वाइल्ड लाइफ में कहीं ना कहीं थ्रेट बढ़ सकता है। तो ऐसे में बोला tiger रिजर्व्स को हमें प्रोटेक्ट करके रखना है। तो इंटेंट जो है यहाँ पर एन टी सी ए का वो देखो बिल्कुल क्लियर है कि वो प्रोटेक्ट करना चाह रही है वाइल्ड लाइफ को, पर हमें कहीं ना कहीं इस पूरे मुद्दे के ऊपर एक वाइडर Discussion करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर केवल एक केवल Health की ही बात आप कर रहे हो तो आपको और पर्सपेक्टिव्स भी समझने की ज़रूरत है। देखो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ रिजर्व्स की अगर बात करें तो ये कॉन्करेंट लिस्ट में आते हैं, that means state भी सर, स्टेट भी इस पे कानून बना सकते हैं तो सेंट्रल भी, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है। तो चलो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से एक तरीके से सर्कुलर रिलीज़ कर दिया, तो ऐसे में डिसीजन लेने का जो काम है, ये सर्कुलर आया, इसका मतलब एक तरीके का मॉडल उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि भाई ये गाइडलाइंस हैं आने वाले टाइम पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में या नेशनल पार्क्स में या tiger रिजर्व्स में आप इस तरीके के कंडक्ट्स को कंटिन्यू रखोगे। तो ऐसे में स्टेट चीफ वाइल्ड लाइफ जो भी होता है ना, स्टेट चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो होते हैं वो देखो फाइनल डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी होती है इन सारी चीज़ों से संबंधित। तो ऐसे में उनको क्या डिसीजन लेना है, उनकी क्या परिस्थिति है, तो ऐसे में एक डिमांड क्या है कि एक डिसेंट्रलाइज्ड मैनर में काम होना चाहिए। ऐसा ना हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ चीज़ें थोप दी गई हैं और उनको मजबूरन उनको मानना पड़े, क्योंकि वजह क्या है कि कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा एक डाइवर्सिफाइड मैनर में समझने की ज़रूरत है। सबसे बड़ी बात की जाए अगर मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में कितने सारे tiger रिजर्व्स हैं, कितनी सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, तो वहाँ पर ये सफारी पार्क्स पे डिपेंडेंट लोगों की बात करो और दूसरी तरफ वहाँ पर जो लोग ऑलरेडी डिप्लॉयड हैं, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं या जो भी आप कह सकते हो वार्डन्स वहाँ पे काम करते हैं, जो कि इंटरेक्ट करते हैं उन सब लोग वहाँ पर एनिमल्स के साथ में, तो ऐसे में मध्य प्रदेश में इस सर्कुलर को चैलेंज कर दिया गया है। तो सवाल ये आ जाता है कि आपके पास में एक प्लानिंग होनी चाहिए। एक तो ब्लैंकेट बैन करना एकदम गलत चीज़ है, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं आप एक ब्रेक लगा रहे हो। दूसरी तरफ ब्लैंकेट बैन करने से औरों को भी कितनी ज़्यादा परेशानी हो रही है वो भी एक आपको एनालाइज करने की ज़रूरत है। अगर tiger रिजर्व्स की बात करें तो देखो कर्नाटका में तो Covid नाइन्टीन जब चल रहा था तो उसके उस टाइम पर भी लगातार चल खुले हुए थे ये सफारी जो पार्क थे सारे के सारे। पर हाँ, जब सेकंड वेव आई जिसके चलते वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा लोगों की डेथ हुई, तब जाकर के दो महीने इसको बंद किया गया था सफारी वाले पूरे पैटर्न को। तो ऐसे में आप देखो कि जब Covid नाइन्टीन का है वो था ऑलरेडी, चलो अब की बार सेकंड वेव ने तो बहुत ज़्यादा परेशान किया, पर उसके पहले भी तो आपने ओपन करके रखा था। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि आप रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगाओ, जैसे कि आपने लोगों को एजुकेट करना है, टेस्टिंग टाइम पे करवानी है, ट्रीटमेंट सही हो जाए। तो ऐसे में क्या हो जाएगा कि लोग अवेयर हो जाएंगे। देखो एक पूरे जंगल की अगर बात करें तो वो एक पूरा इकोसिस्टम होता है जहाँ पर ट्राइबल लोग भी रहते हैं, जहाँ पर वाइल्ड लाइफ भी रहती है, जहाँ पर फॉरेस्ट तो है ही, और उसके अलावा जो एक तरीके से फॉरेस्ट सर्विसेज में जो काम करने वाले इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है, वहाँ पर जो ग्राउंड पे काम करते हैं लोग वो भी तो है ही ना, तो उनमें भी तो इन्फेक्शन होता ही है। तो ऐसे में अगर आप वो अगर किसी की किसी भी एनिमल के इन्फेक्शन होता है तो उसमें एक वजह क्या रहती है कि एक इंडिविजुअल के साथ में डायरेक्ट कांटेक्ट हो जाए। जैसे कोई ह्यूमन बीइंग वहाँ पर डिप्लॉयड है, उसका अगर वाइल्ड लाइफ के साथ में इंटरेक्शन हो गया किसी भी tiger के साथ में, तो उसके इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं। क्योंकि हमें भी पता है कि अगर आप यहाँ पर सफारी टूरिज़्म इनको शुरू करते हो फॉरेस्ट एरियाज़ में, तो लोगों को जहाँ पर वो टूरिस्ट जा रहे हैं उन लोगों को प्रोटोकॉल्स बताओ ना आप सीधा कि भाई मास्क लगा करके जाओ आप आराम से, अब और उन्हीं को अलाउ करो जिन लोगों के वैक्सीन लग गया हो। ऐसे कंडीशंस आप अप्लाई कर सकते हो। तो ऐसे में क्या हो जाएगा कि एक फुली एक तरीके से आप कह सकते हो प्रोटेक्टेड ह्यूमन बीइंग अगर विजिट करने जाएगा तो वाइल्ड लाइफ के इन्फेक्शन के चांसेस भी कम हो जाएंगे। तो ये चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है। दूसरा, ये जो अभी दो महीने का टाइम बीता है सेकंड वेव के टाइम पे, तो वहाँ पर ट्राइबल कम्युनिटी स्टाफ मेंबर्स को इनको भी कहीं ना कहीं एजुकेट किया गया है, तो वो भी लापरवाही नहीं बरतेंगे। तो ऐसे में अगर आप देखो तो ओवरऑल एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप निकल के आती है, क्योंकि अगर एनिमल्स में कहीं पे मान लो कोई इन्फेक्शन हो चुका है, अब किसी ट्राइबल इंडिविजुअल के इन्फेक्शन के चलते हैं वहाँ पर वाइल्ड लाइफ में अगर आप देखो वहाँ पर कहीं ना कहीं इन्फेक्शन किसी वाइल्ड लाइफ के हो गया है, किसी भी एनिमल के हो गया, तो उसका इन्फेक्शन तो किसी के भी हो सकता है, फिर पूरे वाइल्ड लाइफ में फैल सकता है। तो ऐसे में हम एकदम बिल्कुल ब्लैंकेट बैन लगा देंगे तो वो चीज़ एक सोल्यूशन नहीं है। सोल्यूशन यहाँ पर एक प्रॉपर मॉनिटरिंग होनी चाहिए कि कहीं पर भी अगर कोई लूप होल दिखे तो उसका वहाँ पर करेक्शन किया जा सके। ठीक है, इसके अलावा आप देखो वाइल्ड लाइफ का इंटरेक्शन तो हमारे डोमेस्टिक जो पेट्स होते हैं या फिर आप देखते हो जो स्ट्रे डॉग्स हैं उनके साथ में भी कनेक्शन रहता है। जैसे आपने कभी पढ़ा हो ढोले करके जो ये जो वाइल्ड लाइफ डॉग्स होते हैं ना, वाइल्ड डॉग्स, उनका इंटरेक्शन जो स्ट्रे डॉग्स होता है हमारी गलियों में जो घूमते फिरते रहते हैं, इन डॉग्स के साथ में जब इंटरेक्शन होता है तो ऐसे में इन स्ट्रे डॉग्स की डिजीजेज वाइल्ड लाइफ में पहुंच जाती है, ठीक है। तो ऐसे में अगर आप बिल्कुल बैन कर दोगे तो उस चीज़ को आप थोड़ा करेक्ट करो, बजाय इसके आप इस पर ध्यान दो कि इन्फेक्टेड ह्यूमन बीइंग के साथ में डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो, इसके लिए हम काम कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से tiger रिजर्व्स में आप बिल्कुल बैन करो, वो चीज़ एक तो ठीक नहीं है क्योंकि वहाँ पर कहीं ना कहीं लाइवलीहुड अर्न करने के लिए भी बहुत सारे लोग उन चीज़ों पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। प्रिकॉशंस की अगर बात की जाए तो वो पहले ही बता दी गई कि ज़्यादातर जो लोग हैं, देखो सफारी पे जो लोग जाते हैं वो देखो गाँवों से बिलोंग करते, सॉरी सिटीज़ से बिलोंग करते हैं। अब सिटीज़ में अगर बात करो तो ज़्यादातर लोगों को वैक्सीनेशन मिल चुका है और वैक्सीनेशन में सबसे ज़्यादा एडवांसमेंट अगर देखो तो सिटीज़ में ही है, गाँव में भी पेनिट्रेशन कम है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें सफारी को रोकना, ये कहीं ना कहीं आप एक के तरीके एक तरीके से आँख एकदम बिल्कुल ब्लैंकेट बैन लगाना इज़ नॉट अ सोल्यूशन, ठीक है। इसके अलावा लाइवलीहुड की बात मैं पहले ही कर ही चुका हूँ। फिर हम बात करें टूरिज्म इकोनॉमी की, तो एक तरीके से एक स्टेट को जहाँ पर भी रेवेन्यू की बात आती है तो वो चीज़ कहीं ना कहीं वाइल्ड लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट। आप देखो टूरिज्म कितना इंपॉर्टेंट है, देखो अपना देश करके मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम, एक स्कीम चल रही है जिसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म को प्रमोट करना है। हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ऐसे स्टेटमेंट दिए जाते हैं, चलो ये तो Covid आ गया आ गया नहीं, ये कहते हैं कि आप कैसे भी करके साल में एक बार किसी भी देश के किसी एक राज्य के अंदर घूम करके आओ, इससे क्या होगा, इकोनॉमी घूमेगी, ठीक है। आप एक ये हो गया। इसके अलावा जो ट्राइबल पीपल रहते हैं फॉरेस्ट एरियाज़ में, वो भी तो अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए क्या करते हैं जी, उनको right to collect minor forest produce, जो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट है 2006, उसके तहत इनको अधिकार मिले हुए हैं, तो आप उनको कैसे रोकोगे फिर, ठीक है। तो ऐसे में देखो वाइल्ड लाइफ के बाहर भी बहुत सारे टाइगर्स हैं, तो वाइल्ड लाइफ के अंदर भी बहुत सारे टाइगर्स हैं। और दूसरी चीज़, आज अगर हमारे पास में इस तरीके की फ्लैगशिप स्पीसीज़ को कंजर्व करने में सफलता मिली है, तो ऐसे में हम इस बीमारी को कंट्रोल भी कर सकते हैं, और कंट्रोल करने के लिए हमें कहीं ना कहीं सही तरीके से बैलेंस मैनर में काम चलाना, मतलब वही बात आ गई, आप एक बैलेंस बनाओ यहाँ पर, ठीक है। अब पेंडेमिक सेकेंड वेव अभी गई है, कोई चांस, कोई गारंटी है कि पेंडेमिक खत्म हो गई? नहीं, अभी भी पेंडेमिक कहीं ना कहीं बनी हुई है और आने वाले टाइम पे पता नहीं कौन-कौन सी बीमारियां आएगी। तो हमारे यहाँ पर रिस्क मिटिगेशन स्ट्रेटजीज पे काम करने की ज़रूरत है, तब जा कर के काम होगा। इसके लिए इनोवेटिव मैनर में काम करने की ज़रूरत है। ह्यूमन बीइंग की लाइवलीहुड को आप बिल्कुल ब्रेक मत लगाओ, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी हैं जो कि tiger रिजर्व को हम और तरीके से भी सेव कर सकते हैं, ठीक है। और ये सेकेंड वेव ने कहीं ना कहीं ये चीज़ लर्निंग हमें दी भी है।
इसके अलावा Covid नाइन्टीन के चलते जो कुछ भी एक्सपीरियंसेस यहाँ पर मिले हैं उनको हम आने वाली बीमारियों को टैकल करने के लिए सीख सकते हैं। तो ऐसे में हमें एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, स्ट्रेटजीज क्रिएट करने की ज़रूरत है कि कैसे ऐसी परिस्थितियों को हम टैकल कर सकते हैं। ठीक है, अर्ली वार्निंग सिस्टम आप तैयार करो कि कहीं पर भी अगर एक भी वाइल्ड लाइफ के अंदर आपको इन्फेक्शन फील होता है तो ऐसे में बची हुई वाइल्ड लाइफ्स को तो आप प्रोटेक्ट कर सकते हो। तो एक अर्ली वार्निंग सिस्टम होना चाहिए, एक कॉम्पिटेंट एनवायरमेंटल रिसर्च होनी चाहिए, ऑर्गेनाइज्ड मैनर में काम करने की ज़रूरत है। तब जा कर के आप देखोगे कि एक सही तरीके से सिस्टम चलेगा। और आज वैसे ही हमें पता है एक तरफ तो लाइफ की प्रॉब्लम है तो दूसरी तरफ लाइवलीहुड को भी चैलेंज देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में ब्लैंकेट बैन करना इज़ not right solution. यहाँ पर decentralised science based decision making होनी चाहिए। तो ऐसे में आप क्या करोगे कि एक शुरुआत कर दोगे एक आशा की कि हाँ चलो ठीक है, इस बीमारी को टैकल करते हुए हम हमारी ज़िंदगी को कंटिन्यू आसानी से कर पाएंगे। वजह क्या है कि ये बीमारी आज ख़त्म होगी या दो साल बाद में ख़त्म होगी या कभी ख़त्म होगी भी कि नहीं होगी, तो उसके लिए हमें खुद को प्रोटेक्टिव मैनर में काम करवाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो एक क्रिएटिव अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए जहाँ पर सिटीजन्स को आप इन्वाइट करो, ठीक है, और इन रिजर्व्स में कहीं ना कहीं टूरिस्ट को और इनको अलाउ करो। बस ये ध्यान रखने वाली बात है कि उन टूरिस्ट को और इनको एक आप अश्योरेंस दो कि आप यहाँ पर केवल और केवल एक तरीके से ऐसे नहीं आए हो कि घूमने के लिए आए हो, मेहमान की तरह आए हो, नुकसान करके चले गए। नहीं, आप एक ट्रस्टी की तरह आ रहे हो, आप यहाँ पर घूमने आ रहे हो तो आपको जो गाइडलाइंस दी जा रही है उन गाइडलाइंस को फॉलो किया जाए प्रॉपरली, तब जा करके Biodiversity हमारी जो है प्रोटेक्ट भी रह पाएगी, लाइवलीहुड जो है वो भी अर्न कर पाएंगे वहाँ के स्टाफ मेंबर्स या डिपेंडेंट्स। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है एन Equal Classroom. देखो अभी बात करें जेंडर इक्वालिटी की, तो ऐसे में हमें बहुत आगे अभी तक चलना है और कुछ हद तक हमने सक्सेस भी गेन की है, क्योंकि अगर हम इंडियन सोशल लाइफ की बात करें तो हमारे यहाँ पर मेल फीमेल के बीच में गैप जो है वो हर एक आस्पेक्ट में आपको देखने को मिलेगा। ज़्यादातर आस्पेक्ट्स में मेल जो है वो डोमिनेट करते हुए दिखाई देंगे फीमेल्स को। पर अभी देखें तो जो अंडर ग्रेजुएट क्लासरूम्स है वहाँ पर अब धीरे धीरे ये जेंडर गैप जो है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। और इसका लेटेस्ट एग्जाम्पल है All India Survey on Higher Education के द्वारा अभी जो रिलीज़ की गई है रिपोर्ट, जिसमें ये पता पड़ा है कि बैचलर ऑफ कॉमर्स के कोर्स में अब जो वुमेन नंबर्स हैं वो मैन के इक्वल हो चुके हैं। That means gender parity वहाँ पर अचीव हो चुकी है। अब आप देखोगे ये अपने आप में बहुत ही बढ़िया अचीवमेंट है और ऐसा कोई इकलौता ये कोर्स नहीं है। इसके पहले बीएससी और एमबीबीएस प्रोग्राम्स में भी लड़कियों की संख्या लड़कों के बराबर हो चुकी है 2017-18 के टाइम पे ही। तो ऐसे में एक जो डिस्पैरिटी लगातार बनी रह रही थी वो कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी डाउन हो रही है। पर चिंता की बात यह है कि ये जो डिस्पैरिटी इधर बीएससी, एमबीबीएस और बीकॉम में ख़त्म हुई है, वो अभी भी इंजीनियरिंग एंड लॉ कोर्सेज में अभी भी चल रहे हैं। मतलब कानून और इंजीनियरिंग संबंधित जो पढ़ाइयाँ हो रही है अंडर ग्रेजुएशन या हायर एजुकेशन की बात करें तो वो कम हो रही है। पर दूसरी तरफ अगर देखें आ, जो अच्छी हमारे पास में रिपोर्ट है दैट इज़ कि ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो की अगर बात करें तो 2015-16 में हायर एजुकेशन में 24.5% हुआ करता था, जो कि बढ़कर के 27% हो गया है 2020 आते आते। तो ऐसे में आप देखो ये राइज जो है ना, इस राइज में मेन कंट्रीब्यूशन किसका है, वो है विमेन रिप्रेजेंटेशन। दैट मीन्स कि ये जो इंक्रीमेंट हुआ है यहाँ पर हायर एजुकेशन के अंदर एनरोलमेंट का, वो इंक्रीमेंट मेनली आप देख सकते हो विमेन का ही हुआ है। तो ऐसे में ये एक अच्छी खबर है, कहीं ना कहीं हमें एक आशा की किरण दिखाई दे रही है कि हाँ, इंडिया में भी जेंडर सेंसिटाइजेशन है और साथ में हम जेंडर इक्विटी को प्रमोट करने में पीछे नहीं है। इसके अलावा अगर दूसरी तरफ देखें तो कास्ट और क्लास के नाम पे जो गैप्स हैं उनको भी हमें इसी तरीके से टैकल करने की ज़रूरत है। देखो, एक सोशल मूवमेंट जब बनता है ना, तब आप किसी भी चीज़ को करेक्ट कर पाओगे। जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन का हम बार बार बात करते रहते हैं, उसको एक सोशल मूवमेंट बना दिया और मूवमेंट का रिजल्ट क्या होता है, चेंजेस आते हैं, वो क्रांति अपने आप बन जाती है। अगर हम देखें, एक तरफ तो सिल्वर लाइनिंग हुई अभी कि हाँ आपको अच्छी रिपोर्ट मिल रही है, तो दूसरी तरफ पेंडेमिक का क्लाउड भी वहां पर है, काले बादल मंडरा रहे हैं। वजह, क्योंकि Covid नाइन्टीन के चलते आपको पता है कि स्कूल्स का, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का, या फिर जो भी कंपनीज थी या कुछ भी काम करने का जो तरीका था, जो एक नॉर्मल लाइफ स्केड्यूल था, वो सारा डिस्टर्ब हो गया। और सेकंड वेव ने तो बहुत ही बुरे हाल कर दिए। रिजल्ट कि एक ऑफलाइन क्लास जब होती थी तो उसमें जो गरीब परिवारों के बच्चे थे, लड़कियां थी, वो आसानी से जाके पढ़ पा रही थी। पर जैसे ही ये Covid नाइन्टीन का जब ये केसेस आने शुरू हुए और ये आउटब्रेक हुआ, सारा का सारा एजुकेशन सिस्टम कहाँ चला गया, ऑनलाइन मोड पे। और ऑनलाइन मोड पे भी जो वीकर सेक्शन से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको कितनी परेशानी हुई, नंबर वन। नंबर टू, जो विमेन है, जो लड़कियां हैं, उनको एजुकेशन से एक्सक्लूजन का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में देखो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को अपनी तरफ से एक इस, इस चैलेंज को टैकल करने के लिए एक स्ट्रेटजी, एक पॉलिसी क्रिएट करने की ज़रूरत है, जिसमें कि मिनिमम या मॉनेटरी सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके गर्ल्स स्टूडेंट्स को। क्योंकि होता क्या है कि जब कभी भी कहीं पर कोई क्राइसिस आता है ना, तो उस क्राइसिस का सबसे ज़्यादा असर पड़ता है वल्नरेबल सेक्शन के लिए। आप जीएस पेपर टू में देखते हैं ना कि आप किस तरीके की फैसिलिटीज़ क्रिएट कर रहे हो वल्नरेबल सेक्शन की वेलफेयर के लिए। तो ऐसे में उस वल्नरेबल सेक्शन में लड़कियां, फीमेल, और फीमेल भी अगर आप बात करो जो लोअर कास्ट की फीमेल है वो सबसे ज़्यादा the most vulnerable section of the society उनको कंसिडर किया जाता है। तो ऐसे डिफिकल्ट टाइम्स में उनको मॉनेटरी सपोर्ट देने की ज़रूरत है। तो ऐसे में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को भी अपनी तरफ से हाथ बढ़ाने की ज़रूरत है, उनका सपोर्ट करने की ज़रूरत है। अगर कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो वहाँ पर देखो जब भी एडमिशन की बात होती है ना, तो वो उनके हाथ में रहता है कि आप वहाँ पर कितना एडमिशन कर रहे हो, कितनी लड़कियाँ आ रहे हैं, कितने लड़के आ रहे हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में इन हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस की ड्यूटी बनती है, इनकी एक तरीके से इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप जेंडर कॉम्पोजिशन को और एनहेंस करो, जिससे कि एक बैलेंस बन सके सिस्टम में। देखो, अगर वुमेन का इन्फ्लक्स देखें कि ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन, हायर एजुकेशन को परस्यू अगर वो करती हैं तो वो बहुत ये वेलकमिंग शिफ्ट है और आने वाले कई दिनों के अंदर अगर आप देखो तो ये इंक्रीज ही होगा। पर सबसे बड़ी दुख की बात क्या आती है, एक पैराडॉक्स है, एक कॉन्फ्लिक्टिंग कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है। दैट is कि एक तरफ तो हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट इंक्रीज हो रहा है, पर दूसरी तरफ जो लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन है वो इंडियन वुमेन का लगातार डिक्लाइन कर रहा है, जो कि बहुत ही चिंता की बात है। तो ऐसे में लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन तो कम है और दूसरी तरफ हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब एजुकेटेड लड़कियां बेरोजगार हैं। ठीक है, अब आप देखो कि हमारी जो एम्प्लॉयबल वुमेन है वो हमारी इकोनॉमी के लिए एसेट है कि नहीं। अगर एसेट को आपने बिल्कुल ही डिस्कार्ड कर दिया तो उससे ज़्यादा बेवकूफ़ी क्या होगी। आज सोसाइटी में हम देखते हैं, बार-बार बात आती रहती है, आपने ऐसे भी देखा होगा कि एक वुमेन का एजुकेटेड होने का मतलब हो गया कि आपकी जनरेशन्स एजुकेट हो चुकी हैं, और एक मेल अगर एजुकेटेड है दैट मीन्स एक इंडिविजुअल एजुकेटेड है, ऐसे करके एक ऐसे आया हुआ भी है। तो उस पॉइंट की अगर डेप्थ में हम जाके समझें तो वाकई में एक माँ का कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहता है। क्योंकि है क्या, एक नॉर्मल ट्रेडिशन में देखो, माँ के गर्भ से बच्चा पैदा होगा, राइट, और उसके बाद में उसका जो कनेक्शन है बच्चे का वो ज़्यादातर किसके साथ रहता है, माँ के साथ में। और माँ का जो कंडक्ट रहेगा उसका असर फिर उसके बच्चे पर होगा और उसके बच्चे से फिर कम-, कमिंग जो जनरेशन्स हैं उन पर उसका असर पड़ेगा। तो वो चीज़ जो है वो कहीं ना कहीं हमारा एक इंपॉर्टेंट एसेट है। जो एम्प्लॉयबल वुमेन है वो, एजुकेटेड वुमेन है वो, आप उनको कैसे बिल्कुल एक्सक्लूड कर सकते हो, तो ये चीज़ बताई जा रही है। अगर हम बात करें Covid नाइन्टीन के बाद में इनइक्वालिटीज़ की, तो एक तरफ तो Covid नाइन्टीन को लैंसेट रिपोर्ट में क्या बताया था, इनइक्वालिटी वायरस, कि अमीर अमीर हो गया, गरीब गरीब हो गया। पर दूसरी तरफ आप देखोगे ना कि जो सेक्शन पहले पावरफुल था या फिर जो सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें जो एक गैप है सोसाइटी में, तो ऐसे में जो मेल है या फिर जो अपर क्लास है वो तो कंटिन्यूअसली स्ट्रॉन्ग होती चली गई और लोअर क्लास या फीमेल को कहीं ना कहीं ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा। सिमिलरली सी एम आई ई का डेटा क्या शो कर रहा है कि फीमेल लेबर फोर्स जो है वो लगातार गिर रही है, और वो भी अर्बन एरियाज में तो अलार्मिंगली, जहां पर ज़्यादातर जो औरतें होती हैं वो एजुकेटेड मिलेंगी आपको। तो ऐसी परिस्थितियों में आज उनको केवल और केवल डोमेस्टिक वर्क्स पे ही फोकस करने के लिए बोला जा रहा है, तो वो चीज़ ह-, एक बहुत बड़ा लॉस है। हमें, हमारे देश को, हमारी सरकार को इस पर काम करने की ज़रूरत है, नहीं तो ये एक तरीके से रिसोर्सेज का आप एक या तो आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे इन चीज़ों को, और दूसरा आप अफोर्ड नहीं करते करते कहीं ना कहीं मिसयूज़ में उसमें चले जाओगे। तो कहने का मतलब रिसोर्सेज हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज आपके पास में है, ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट करो उनको, ठीक है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है Tweaking the Tax. इस आर्टिकल में बताया हुआ है, देखो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई, जीएसटी काउंसिल की मीटिंग फोर्टी थर्ड मीटिंग, ठीक है। इस मीटिंग में एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स बनाया जाता है जीओएम, जिसको हेड किया गया मेघालय के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। तो ऐसे में उन्होंने रिकमेंड किया कि भाई जो Covid रिलेटेड मेडिसिन है, इक्विपमेंट्स हैं, इनके ऊपर इंटरेस्ट अपने, अपने को जीएसटी रेट डाउन कर देनी है। और अल्टीमेटली ये फाइनलाइज हो गया, क्योंकि लगातार एक चेंजेस देखने को मिल रहा था जीएसटी रेट्स में, टैक्स रेट्स में। तो ऐसे में क्या एक अनसर्टेनिटी देखने को मिल रही थी। एक तो business house holds, sorry business houses की बात करो या दूसरी तरफ जो फैमिलीज है, हाउस होल्ड्स है, उनको परेशानी हो रही थी कि कौन सी दवाई कितनी महंगी कहाँ पर मिल रही है। तो ऐसे में एक अनसर्टेनिटी का माहौल था, वो बहुत मुश्किलें बढ़ा रहा था। एक तरफ तो बीमारी और दूसरी तरफ एक तरीके से महंगाई का वेरी करना। तो ऐसे में फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड हाउस होल्ड्स के लिए एक रिलैक्स रिलैक्सेशन वाला पॉइंट है कि जहां पर जीएसटी को रिड्यूस या बिल्कुल सब मतलब बिल्कुल ज़ीरो रेटिंग पर लेके आ, आ गए हैं जीएसटी काउंसिल की इस मीटिंग में। एक तो इसमें क्या होता है कि देखो, एक तो एक्सपोर्ट जो है, ठीक है, जिन आइटम्स को हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं उनको कहीं ना कहीं फेवर किया जाएगा। दूसरा, हाउस होल्ड्स को जो मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था कि एक तरफ तो उनका अपने मतलब जो प्रियजन है वो कहीं ना कहीं हॉस्पिटल में है, स्ट्रगल कर रहे हैं लाइफ के लिए, दूसरी तरफ उनको फिर खर्चा उठाना पड़ता था। और फिर इसके बाद में सबसे बुरा तो तब होता है जब वो अपने प्रियजन को बचा भी नहीं पाते हैं और दूसरी तरफ खर्चा भी बहुत होता था, कर्जे के नीचे आ जाती हैं फैमिलीज। तो ऐसी परिस्थिति में जीएसटी एक्ट में देखो अमेंडमेंट लाना पड़ेगा, उसमें कोई डाउट नहीं है, पर कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरर्स, मैन्युफैक्चरर्स जो है ना, उनके लिए थोड़ी सी डिसएडवांटेज वाली बात ये रह जाएगी कि जब जीएसटी अप्लाई नहीं होगा ना तो वो कैसे इनपुट टैक्स क्रेडिट की फैसिलिटी को वो क्लेम कर पाएंगे। जैसे कि रॉ मटेरियल पे तो उन्होंने कुछ ना कुछ टैक्स देना है वो दे दिया, पर जैसे ही उन्होंने मैन्युफैक्चर कर दिया तो वो प्रोडक्ट मार्केट में बिकेगा तो उनको कोई जीएसटी देना, उनको उनके प्रोडक्ट पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा। तो आपको एक चीज़ तो पता होगी कि कोई भी चीज़ अगर यहाँ पर जीएसटी एम्बिट में है, रॉ मटेरियल भी जीएसटी में है, मैन्युफैक्चर्ड गुड भी अगर जीएसटी के एम्बिट में है, तो मैन्युफैक्चर करने वाली इंडस्ट्री के ऊपर टैक्स के ऊपर टैक्स ना लगे। ऐसी परिस्थितियों में रॉ मटेरियल पे जो टैक्स लगा उसको एडजस्ट किया जाता है आगे लगने वाले जीएसटी पे, उसको बोला जाता है इनपुट टैक्स क्रेडिट। इसका मतलब ये हो गया कि मान लो एक ड्रग को बनाना है और उस ड्रग के लिए ज़रूरत है एपीआई की, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट की। अब इस पर जीएसटी ऑलरेडी लग गया है, फिर ड्रग बनी, ड्रग पे फिर से जीएसटी लग गया, तो जीएसटी पे जीएसटी लगा कि नहीं है, तो इसको बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट। तो ऐसी परिस्थिति में क्या किया गया, इनपुट टैक्स क्रेडिट, कि अगर एपीआई पे टैक्स लग गया तो अब उस ड्रग के ऊपर जो भी आगे टैक्स लगेगा उसमें इस एपीआई वाले टैक्स को एडजस्ट किया जाएगा।
राइट। इसको बोला जाता है इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो ऐसे में बोला है कि मैन्युफैक्चरर्स को थोड़ी मुश्किलें होंगी कि वो इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम करने में किस तरीके से आगे सहूलियत बरतेंगे, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, जीरो जीएसटी लेकर के आ रहे हो, पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई लेवल पे तो लगेगा ही ना। GST goods and services tax, आप सर्विसेज पे तो लगा ही सकते हो ना टैक्स, तो वो कैसे एडजस्ट करोगे अपने आप में, वो एक मुद्दा बन जाता है। तो वो एक देखने वाली चीज़ है और अमेंडमेंट लाने की ज़रूरत है जीएसटी की अगर बात की जाए तो। और दूसरी अगर बात करें तो टैक्स रेट्स को एडजस्ट करने का इश्यू जो है वो देखो, इसमें स्टेट्स को अपनी तरह से अपनी कंसिडरेशन देनी होती है। अब जैसे ही जीएसटी आया था ना, तो देखो स्टेट्स ने अपना 70% रेवेन्यू का जो राइट था ना, वो कहीं ना कहीं एक तरीके से हैंड ओवर कर दिया था जीएसटी काउंसिल को कि भाई ठीक है, आप जो डिसाइड करोगे वो ठीक होगा। वो बात ठीक है कि जीएसटी काउंसिल में 75% वोटिंग के लगभग तो स्टेट्स की मानी जाती है, ठीक है। ऐसे में जीएसटी जब आया तो स्टेट्स ने अपने 70% रेवेन्यू कलेक्शन के हिस्से को जीएसटी काउंसिल को सौंपा। तो वहां पर बात हो गई थी कि अगर स्टेट्स को जीएसटी इंप्लीमेंट होने में नुकसान होता है तो जीएसटी कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। तो उसको भी एक्सटेंड करने की स्टेट्स बात कर रहे हैं, क्योंकि 2022 तक का टाइम दिया था, 2017 से लेकर के 2022 5 साल तक, कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कॉम्पनसेट करेगी अगर जीएसटी के इंप्लीमेंट होने से स्टेट्स को रेवेन्यू का लॉस होता है तो। पर आप देखो कि जीएसटी का ओवरऑल कलेक्शन अगर आप देखोगे ना, तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने अपनी तरफ से एस्टिमेटेड वे में क्या बताया था कि इंडिया में इनडायरेक्ट टैक्स सबज्यूम करके अगर ओवरऑल देखें तो जीएसटी का हिस्सा है 6.3% ऑफ जीडीपी। 2016-17 में ऐसा माना गया था। तो इतना अगर होता है तो ऐसे में अगर जीएसटी कॉम्पनसेशन देने की बात आती है, इसका मतलब क्या हो गया कि इस बद-, इस चीज़ के अंदर 6.3% में से आप पैसा निकाल करके जीडीपी के 6.3% में से पैसा निकालोगे और स्टेट्स को कॉम्पनसेट करोगे। पर होता क्या है जी कि 2019-20 आते आते जीएसटी कलेक्शन कितना आ जाता है, जीडीपी का 5.1%। इसका मतलब क्या हो गया कि जीएसटी कलेक्शन में भी रिडक्शन देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में आप एक चीज़ बताओ, अब स्टेट्स की अगर कंपनसेशन की डिमांड है तो वो तो चलो सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी हो जाती है कि हाँ इस जीएसटी में से जितना भी कलेक्शन हुआ है सेस लगा दिया कैसे भी करके और स्टेट्स को कंपनसेट कर दिया उनके पैसों के लिए कि हाँ आपके पास में इतनी शॉर्टेज हुई है तो ये लो हमारी तरफ से पैसे। अब ये कॉम्पनसेशन वाला जो पीरियड है 2022 के बाद में ख़त्म होता है तो स्टेट्स का हिस्सा इस 5.1% ऑफ जीडीपी में से ही बनेगा, जो कि एस्टिमेशन से बहुत कम है। तो ऐसी परिस्थितियों में स्टेट्स को डर क्या है कि इस हिस्से में से तो हमारा तो बहुत कम हिस्सा बनेगा, तो ऐसे में तो बोला हमारे तो फिस्कल डेफिसिट पहले से ही बना हुआ है स्टेट्स को, और ज़्यादा प्रॉब्लम चल आती रहेगी। तो इस चीज़ को कॉप अप करने के लिए क्या कहा कि जून 2022 के बाद में भी इस कॉम्पनसेशन पीरियड को कंटिन्यू रखो, नहीं तो क्या होगा, स्टेट्स के पास में रेवेन्यू की प्रॉब्लम आ जाएगी, फिर बाद में प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी। और रही सही में हमें पता ही है कि स्टेट और सेंटर के बीच में हमेशा कोई ना कोई टग ऑफ वॉर के इश्यूज चलते ही रहते हैं। तो देखो जीएसटी काउंसिल के सामने प्रॉब्लम है, कॉम्प्लेक्सिटीज़ कम नहीं है, और रही सही में indirect tax indirect tax framework की अगर बात करें जीएसटी की, तो उस पर भी करेक्ट करेक्शन लाने की ज़रूरत है। देखो आज अगर जीएसटी की आर्किटेक्चर की बात की जाए ना, तो वहाँ पर स्ट्रक्चरल इश्यूज़ पर भी बहुत ज़्यादा सवाल उठाए जाते हैं, क्योंकि हमने बहुत सारे एक्सपर्ट्स के ओपिनियन देखे, वो एक ही चीज़ बोलते हैं कि सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहा है जीएसटी, तो उसके चलते कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, शुरुआत में आपको पता होगा जो आईजीएसटी सॉरी जो जीएसटी के लिए जो जीएसटी नेटवर्क लॉन्च किया गया था उसमें बहुत सारी ग्लिचेस थी। ऐसे इसी तरीके से अभी आप देखो तो डिवीजन में प्रॉब्लम आ रही है और Covid नाइन्टीन ने और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना दी सिचुएशन को। तो ऐसे में आप हमें कहीं ना कहीं सोच समझ के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। दूसरा अगर देखें कि जीएसटी में टोटल अगर देखें मोटी मोटी तो चार स्लैब्स में हमारे यहाँ पर टैक्सेशन का सिस्टम काम करता है, जो कि चार स्लैब है, पाँच, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगती है। और इसके अलावा एक स्लैब चल रही है तीन परसेंट की भी। तीन परसेंट में देखो रफ प्रीशियस कोई हो, स्टोन हो या सेमी प्रीशियस स्टोन्स हो या फिर गोल्ड हो, उन पे तीन परसेंट टैक्स लगता है जीएसटी। ठीक है, और इसके अलावा अगर आप देखो तो point two five percent GST rate भी चल रही है। तो ओवरऑल आप देखो तो कितनी रेट्स आपको दिखाई दे रही हैं, कम से कम चार चार तो मोटी मोटी हो गई और तीन और हो गई, सो दो और हो गई। तो ऐसे में कितना ज़्यादा वेरिएशन है, जबकि क्या कहा गया था, वन नेशन वन टैक्स। तो ऐसे में ये वेरिएशन है ना, ये और ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा देता है। आरबीआई की स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जीएसटी में अलग अलग गुड्स को अलग अलग स्लैब स्लैब में, अलग अलग सर्विसेज को अलग अलग स्लैब में डाला हुआ है, टैक्सेशन की जो हमने अभी बात की, ठीक है, जिसमें मेन आता है पाँच, बारह, अट्ठारह, अट्ठाईस। तो ऐसे में अगर आप देखो तो उनको सारों को उनके वेट को असाइन कर दो, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनको एक फिक्स वेट दे दो कि हाँ जी इतना परसेंट आपका रेट ये है आपकी वेटेज। तो ऐसे में आप उनको फिर एवरेज निकाल दोगे ना, पूरे प्रोडक्ट्स को उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग वेटेज दे दो और नंबर्स को, जितने भी नंबर्स में गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए हैं उनको आप उस वेट से मल्टीप्लाई कर दो और सबको ऐड करके उसका एवरेज निकालो। तो जीएसटी रेट्स को अगर आप वेटेड एवरेज देखो तो मई 2017 में कितना था वेटेड एवरेज जीएसटी का, 14.4% एवरेज निकालो तो मतलब जीएसटी पूरी एवरेज रेट निकालो ना तो 14.4%, जो कि रिड्यूस होती होती 11.6% तक तो अभी तक आ चुकी है। इसका मतलब क्या हो गया, जीएसटी रेट्स हैं वो डिक्लाइन कर रही है, जीएसटी कलेक्शन डिक्लाइन कर रहा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं परेशानियां और है, क्योंकि एक तरफ तो आमदनी आपकी कम है और दूसरी तरफ आपको खर्चा लगातार बढ़ रहा है। तो ऐसे में एक जीएसटी रिजीम ऐसा होना चाहिए जो कि एक रेवेन्यू न्यूट्रल काम करे। पर अभी क्या है, कहीं ना कहीं रेवेन्यू न्यूट्रल फॉर्म में काम नहीं हो रहा। दैट मीन्स कि जितना जीएसटी से कलेक्शन होता है उसी के हिसाब से खर्चा भी हो, या फिर खर्चा जितना है उसके हिसाब से जीएसटी या फिर टैक्सेशन का कलेक्शन होना चाहिए। तो पॉइंट यहाँ पर ये आ जाता है, एक बैलेंस बने जिसमें कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में डिवीजन भी अच्छे से हो, नंबर टू कंज्यूमर पे प्रॉब्लम भी नहीं आए, तो रेवेन्यू में भी शॉर्टेज ना आ जाए। नहीं तो क्या होगा, सरकारें फिर उधार लेंगी, उधार का फिर कर्जा किस पे लगेगा, देश की जनता पे, तो वो चीज़ भी ठीक नहीं है। तो ऐसे में ऐसी परिस्थितियों में देखो इकोनॉमिक डाउन टर्न्स अभी चल रहे हैं बहुत ज़्यादा Covid नाइन्टीन के चलते, तो एक ग्रेटर डिमांड आ गई है कि देखो इकोनॉमी को रिलीफ प्रोवाइड किया जाए सरकार के द्वारा। तो सरकार भी इस जीएसटी की स्ट्रक्चर को रिव्यू करे, जो भी कमियां हैं उनको एड्रेस किया जाए इस जीएसटी, जीएसटी आर्किटेक्चर में। और जो अभी जो स्टेप लिया गया है, अभी जो नीड है कि Covid एसेंशियल्स को तो हमें कम से कम जीएसटी पे लाना चाहिए, वो एक अच्छा कदम है। कहने का मतलब ये है, ये एक अपॉर्चुनिटी टाइम है जहां पर रिव्यू किया जा सकता है, रिस्ट्रक्चर या फिर कोई ना कोई चेंजेस अगर लेके आने हैं तो वो ला-, लाए जा सकते हैं जीएसटी रिजीम में। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है Share Collaborate Innoculate. इस आर्टिकल को लिखा है वीरेंद्र एस चौहान जी के द्वारा। देखो इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि सार्स कोव टू ने हमें बहुत कुछ सिखाया है और सबसे बड़ा सवाल जो है वो है ग्लोबलाइजेशन को लेकर के, कि जिसके चलते ये बीमारी एक लोकल इश्यू थी वो बनकर के वो लोकल ना रह करके ग्लोबल हो गई, कि चाहे कितनी ही बॉर्डर्स आप लगा दो कंट्रीज़ के बीच में या कॉन्टिनेंट्स के बीच में, उसके बावजूद ये वायरस जो है वो चाइना से फैलता हुआ थ्रू आउट वर्ल्ड एक एक कंट्री को ये इन्फेक्ट या इफेक्ट उसका आ चुका है। तो ऐसे में हमें आज अगर हम देखें तो चारों तरफ एक ग्लोबलाइजेशन के चलते हैं बहुत सारी इकोनॉमीज़ को अगर हम स्टडी करें तो कुछ इकोनॉमीज जो हैं वो तो इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्गर हो गई और दूसरे थोड़े से डाउन चले गए। तो ओवरऑल देखा जाए तो ग्लोबलाइजेशन का असर है। अब बात आ जाती है कि ग्लोबलाइजेशन के चलते इस पेंडेमिक को हमने देखा जो कि एक पेंडेमिक में कन्वर्ट हो गया, जो कि एक एंडेमिक रहकर के ख़त्म हो सकती थी, राइट। तो उस केस में अगर हमें वैक्सीन पॉलिसीज़ पर भी ध्यान दें तो उसके लिए इंडिया और साउथ अफ्रीका ने अपनी तरफ से प्रपोजल दिया, जिसमें ये कहा कि कैसे भी करके आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को वेवियर दे दो। इससे क्या होगा कि जो गरीब देश हैं उन लोगों को भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, वैक्सीन की वहाँ पर शॉर्टेज नहीं रहेगी। और इसमें यूएसए ने भी देखो सपोर्ट कर दिया है। तो ब्रिक्स कंट्रीज़ में दो इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ जिनका नाम है चाइना और रशिया, उन्होंने भी इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। तो ऐसे में WTO के अंडर में जो ट्रिप्स है, trade related aspect of intellectual property rights, वहां पर इस एग्रीमेंट के ऊपर कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जो कुछ ऑब्जेक्शन कर रहे हैं, बाकी लगभग लगभग 62 ऐसे नेशंस हैं जिन्होंने सपोर्ट दे दिया है कि हाँ वाकई में ये जो वैक्सीन रिलेटेड जो भी प्रोडक्शन है उनके लिए हमें वेवियर देना चाहिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में। इससे क्या होगा, वैक्सीन मेकिंग आसान हो पाएगी और गरीब देश जहां पर अभी बहुत लोग जो हैं वैक्सीन शॉर्टेज के चलते बहुत ज़्यादा क्राइसिस का सामना कर रहे हैं, उनको हेल्प मिल जाएगी, बहुत सारे लोगों की जान बचाई जा पाएगी। देखो अमेरिका ने जो सपोर्ट किया है उसके पीछे अगर देखा जाए तो पॉइंट एक नंबर वन जो आता है वो ये कि जो कंट्रीज अभी एफर्ट्स लगा रहे हैं अपने खुद के वैक्सीन डेवलप करने के, वो है एमआरएनए बेस्ड। अब एमआरएनए बेस्ड जो होता है, मैसेजिंग जो आरएनए होता है उस पे बेस्ड वैक्सीन अमेरिका की दो कंपनी जैसे फाइजर हो गई या मॉडर्ना हो गई या दूसरी कोई कंपनी जिन्होंने एमआरएनए बेस्ड वैक्सीन तैयार किया है, तो अभी जो डेवलपिंग कंट्रीज में इस एमआरएनए बेस्ड वैक्सीन को प्रोड्यूस करने की बात हो रही है वो इनसे इंडिपेंडेंट है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि अमेरिकन कंपनीज पर ज़्यादा डिपेंडेंसी नहीं है। तो ऐसे में अमेरिका ने इस चीज़ को समझ लिया कि भाई हमारे तो ज़्यादा स्टेक्स यहाँ पर उलझे हुए नहीं है, तो ऐसे में अगर इन, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को वेवियर दे दिया जाएगा तो ऐसे में एक मौका मिल जाएगा कि कहीं ना कहीं आराम से डेवलपमेंट हो जाए इन वैक्सीन्स का। जैसे कि इंडिया में बात करें तो पुणे बेस्ड जेनोवा फार्मास्यूटिकल्स जो है ना वो एमआरएनए बेस्ड वैक्सीन के ऊपर काम कर रही है और जल्दी ही वो अब क्लिनिकल ट्रायल्स भी स्टार्ट करने वाली है। तो ऐसी परिस्थितियों में क्या हो जाता है कि कहीं ना कहीं यूएसए की कंपनीज के पास में जो टेक्नोलॉजी है, जो भी कहते हैं ना टेक्निकल नो how कैसे बनाते हैं उसके बारे में उनके पास में जानकारी है, तो बिना उनके ऊपर डिपेंडेंसी के एमआरएनए बेस्ड अगर वैक्सीन्स डेवलप होते हैं तो ऐसे में अमेरिका को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई और अमेरिका ने आईपीआर वेवियर की तरफ अपना सपोर्ट बढ़ा दिया। तो ये तो देखो अमेरिका की तरफ से आया। और यूरोपियन यूनियन लगातार देखो वो तो बिल्कुल कैपिटलिस्ट सोच के हैं, तो वो उन लोगों ने कहा एक ही कहना है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट को अगर आप प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को तो अपहेल्ड करना पड़ेगा, नहीं तो बड़ी कंपनियां जिन्होंने करोड़ों अरबों पैसे, करोड़ों अरबों रुपया जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट किया है तो उनको क्या बेनिफिट, वो ये एक चीज़ आर्ग्यूमेंट दिया जाता है। बट यूएस ने ये चीज़ समझ ली कि एमआरएनए बेस्ड हमारे ही ऑप्शंस नहीं है, हमारे अलावा भी बहुत सारे वैक्सीन्स हैं। तो यहाँ पर राइटर एक चीज़ बोलना चाह रहे हैं कि अभी हम जितनी भी बातें करते हैं उसके पीछे हम फोकस करते हैं मैक्रो इश्यूज़ पे, पर हमें कुछ माइक्रो इश्यूज़ पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है, कुछ छोटे एस्पेक्ट्स पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसे कि आज अगर Covid को कंटेन करना है तो वैक्सीन की रिक्वायरमेंट आप सबको है, ओके, पर वैक्सीन कब आएगा? जब वहाँ पर उसके इंग्रेडिएंट्स प्रॉपरली प्रोड्यूस हो पाएंगे। तो ऐसे में जो भी इक्विपमेंट्स हैं, जो भी आपके रिक्वायरमेंट्स हैं, स्मॉल इक्विपमेंट्स हैं, लार्ज इक्विपमेंट्स हैं, वैक्सीन है, मास्क है, पीपीई किट है, कुछ भी आपको अगर बनानी है तो उसमें जो सप्लाई रिक्वायरमेंट है उसको आपको ब्रेक नहीं करना चाहिए। जैसे कि यूएसए ने डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट ला करके अपने यहाँ से रॉ मटेरियल के एक्सपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट कर दिया था कि भाई पहले हम हमारी डोमेस्टिक कंपनीज हैं उनको हम रॉ मटेरियल अवेल कराएंगे जिससे कि अमेरिका की जनता को पहले वैक्सीनेशन मिल जाए, उसके बाद में हम एक्सपोर्ट करेंगे। फिर उसके बाद में यूएसए पे क्या होता है, दबाव बनता है और फिर वो कहीं ना कहीं रॉ मटेरियल को सप्लाई करने में बिल्कुल ब्रेक नहीं लगाता। जैसे जी सेवन की हमने बात की, कल परसों की रिपोर्ट है, फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल इमैनुअल मैक्रो ने क्या कहा, बोला इंडिया जैसे कंट्रीज़ को अगर आप ये इंग्रेडिएंट्स अवेल नहीं कराओगे, जो रॉ मटेरियल है ड्रग्स को प्रोड्यूस करने के लिए वो अवेल नहीं कराओगे, तो ऐसे में तो आप ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को बुलावा दे रहे हो, राइट। तो उस केस में क्या हो जाता है कि अमेरिका पे और दबाव बनता है। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं आप देख सकते हो कि रॉ मटेरियल्स पे रेस्ट्रिक्शंस यूएसए के द्वारा लिफ्ट कर ली जाती है। इसके अलावा अगर आप देखो आज सप्लाई और डिमांड में गैप बहुत ज़्यादा है। आज अगर ओवरऑल देखा जाए तो ज़रूर एक्सपेक्टेशंस तो ये है कि लगभग 10 बिलियन डोसेज से भी ज़्यादा डोजेज तैयार हो जाएंगी वैक्सीन की 2021 दिसंबर आते आते। पर फैक्ट ये है, आईएमएफ के द्वारा ये डेटा दिया हुआ है कि केवल और केवल 6 बिलियन डोज ही तैयार कर पाओगे आप, 10 बिलियन डोज तैयार नहीं हो पाएगी। तो ऐसे में एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक तरफ तो वैक्सीन डेवलप करने के लिए आपको जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको फ्री हैंड देना पड़ेगा, क्योंकि आज इंडिया की अगर बात करें तो हमारे यहाँ पर वैक्सीन डेवलप हो चुके हैं, दो वैक्सीन ऐसे हैं जो हमारे यहाँ पर चल रहे हैं, कोवैक्सीन कोवैक्सीन और कोविशील्ड। पर उन परिस्थितियों में जो मुश्किलें आ रही हैं वो ये कि हमारे यहाँ पर सप्लाई शॉर्टेज हो रही है रॉ मटेरियल की। तो एक तो म्यूचुअल एग्रीमेंट उस चीज़ को लेकर के होना चाहिए, दूसरा कंपनीज के बीच में भी एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होना चाहिए, जिसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप वॉलेंटरी लाइसेंस अवेल कराओ। दैट मीन्स कि कंपनी जिन्होंने रिसर्च एंड डेवलपमेंट की है वो टेक्निकल नो हाउ दूसरी कंपनीज को अवेल कराओ, जिससे कि वो भी वैक्सीन प्रोड्यूस कर सके। क्योंकि ये वैक्सीन कोई जेनेरिक ड्रग तो है नहीं जिसमें रिवर्स इंजीनियरिंग कर लेंगे, वो वैक्सीन की वाइल लेंगे, उसके बारे में रिसर्च कर लेंगे और फिर देख लेंगे कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल है इसके अंदर और उसके हिसाब से नई ड्रग तैयार कर देंगे। इसको रिवर्स इंजीनियरिंग बोलते हैं। मतलब कि एक फाइनल प्रोडक्ट टीवी है कोई, उसको खोल के देख लिया किसी ने कि कैसे बनता है टीवी और उसी के हिसाब से अपना खुद का ब्रांड लॉन्च कर दिया, तो इसको बोलते हैं रिवर्स इंजीनियरिंग। तो पॉइंट यहाँ पर ही आ जाता है कि इतना आसान नहीं है Covid, ये Covid से रिलेटेड वैक्सीन्स को आप रिवर्स इंजीनियरिंग करके फिर बाद में आप प्रोड्यूस कर पाओ। तो ऐसे में यहाँ पर एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होना चाहिए। WTO की बात करें तो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने सबसे पहले ये प्रपोजल दिया और अब जो है प्रपोजल को रिवाइज कर दिया गया है। अब देखो बासठ कंट्रीज तो फेवर में है, ठीक है। और इस रिवाइज प्रपोजल में क्या लिखा है, चाहे वो हेल्थ प्रोडक्ट हो या कोई टेक्नोलॉजी हो या कोई ट्रीटमेंट हो या फिर कंटेनमेंट की बात करें Covid नाइन्टीन को, तो ऐसे में जितने भी प्रोडक्ट टेक्नोलॉजी है उनमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इशू आ रहा है कहीं पर भी तो उन सारी चीज़ों को ओवरऑल आपको कवर करना पड़ेगा। दैट मीन्स ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में काम करना शुरू कर दिया, चाहे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की बात करो, चाहे प्रोडक्ट की बात करो, रॉ मटेरियल की बात करो, मतलब ओवरऑल आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वेवियर देना पड़ेगा, तभी जाकर के एक सही काम हो पाएगा। क्योंकि ओवरऑल अगर देखें तो ये चीज़ मैंने आपको बताई दी कि 10 बिलियन वैक्सीन डोसेज की बात की जा रही है, बट आईएमएफ ने क्या बोला, 6 बिलियन डोसेज से ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं कर पाओगे। तो ऐसे में देखो कहीं ना कहीं पूरी वर्ल्ड कम्युनिटी को साथ में आने की ज़रूरत है, क्योंकि ये तो हमें पता ही है कि जब तक एक इंडिविजुअल सेफ नहीं है तब तक पूरी दुनिया सेफ नहीं है इस बीमारी से, ठीक है ना। तो ये एक तरीके का आप कह सकते हो Discussion जो था हमारा लास्ट आर्टिकल का, वो हमने प्रीवियसली डिस्कस किया हुआ है, बट माइक्रो और मैक्रो लेवल की कि आपको ग्राउंड लेवल की रियलिटीज़ को भी देखना पड़ेगा, आप उनको इग्नोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ बताई हुई है कि लो इनकम कंट्रीज़ पर भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। कम से कम फर्स्ट डोज तो उनको मिले, वो भी अभी तक इस चीज़ के लिए तड़प रहे हैं, ठीक है। और जो एडवांस कंट्रीज़ हैं उन्होंने दो दो डोजेस दे दी अपने सिटीजन्स को और अब वो फ्रीली आराम से इकोनॉमी को री रीओपन कर पा रहे हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में साथ में आने की ज़रूरत है, ये चीज़ बताई जा रही है, ठीक है। तो Discussion में इतना ही है। Thank you very much for watching this video. Continue बने रहिए Gargi Classes के साथ।